सभी पत्रकार बंधुओं को नमस्कार। ये कम समय में आप लोगों को निवेदन किया गया इस प्रेस वार्ता में सम्मिलित होने के लिए। इसकी एक वजह ये है, ये प्रेस वार्ता बड़े अहम बिंदु पे हो रही है और ये मुद्दा है जो रोहिंग्या घुसपैठिए हैं, किस तरह से वो भारत की सुरक्षा के लिए खतरा हैं और उस पे Arvind Kejriwal और आम आदमी पार्टी राष्ट्र सुरक्षा को ताक पर रखकर तुष्टिकरण की राजनीति करती है। इस प्रेस वार्ता से कुछ समय पहले ऐसी समाचार रिपोर्ट आई जिसमें जो तथ्य थे वो जनता को गुमराह करने के लिए थे और उसका स्पष्टीकरण जो गृह मंत्रालय से आया है, सबसे पहले मैं वो आपके समक्ष रखना चाहूंगा। ये एक 29 जुलाई को एक मीटिंग करते हैं जिसकी अध्यक्षता दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी करते हैं। और गजब की बात यह है कि Arvind Kejriwal जी की जो तुष्टिकरण की राजनीति है उसमें इनको दिल्ली वासियों की चिंता नहीं है, इनको चिंता है जो रोहिंग्या घुसपैठिए आए हैं। Arvind Kejriwal जी की तुष्टिकरण की राजनीति ऐसी है, ये भी भूल जाते हैं कि अगर भारत के अंदर कोई घुसपैठिया आता है, जो इलीगल माइग्रेंट्स आते हैं, मोदी जी की सरकार की बिल्कुल स्पष्ट नीति रही है कि राष्ट्र सुरक्षा से कोई समझौता नहीं होगा, ये लोग हमारी देश की अखंडता के लिए खतरा हैं। पहली बात। दूसरी बात, हमारे देश का कानून यह कहता है कि इनको डिपोर्ट किया जाएगा। और ये जुरिस्डिक्शन जो है, संविधान ये क्षेत्राधिकार गृह मंत्रालय और होम मिनिस्ट्री का देता है। तो ऐसा क्यों है कि ये 29 जुलाई को जो बैठक होती है, इस बैठक में दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी अध्यक्षता करते हैं और जल्दबाजी में आनन फानन में एक फैसला करते हैं कि इन सभी घुसपैठियों को ईडब्ल्यूएस के जो घर बन रहे हैं उसमें शिफ्ट किया जाएगा। और मेरे हाथ में ये जो बैठक हुई है उसके मिनट्स हैं। चिंता की बात यह है कि इस मीटिंग का जो सार है, किस वजह से ये मीटिंग बुलाई, ये कहता है discuss the shifting of Rohingya from Kanchan Kunj Madanpur Khadar to appropriate location. और जल्दबाजी और चिंता घुसपैठियों की ऐसी कि कहते हैं कि जल्द से जल्द इन मकानों को, घरों को तैयार करके वहां रोहिंग्या को भेजेंगे और ये सुनिश्चित करें कि यहां पे फंक्शनल टॉयलेट होंगे, बोरवेल होगा। तो जैसे ही ये खबर कुछ माध्यम में इस तरह से सामने आई कि Arvind Kejriwal फिर से अपनी तुष्टिकरण की राजनीति करने से बाज नहीं आएंगे, तुरंत गृह मंत्रालय की तरफ से स्पष्टीकरण आया जो मैं आपके समक्ष रख के फिर अपनी बात को आगे बढ़ाऊंगा और ये बहुत महत्वपूर्ण है। गृह मंत्रालय ने सबसे पहली बात स्पष्ट कर दिया है, MHA has not given any directions to provide EWS flats to Rohingya.
इलीगल माइग्रेंट्स, जो घुसपैठिए हैं उनको एमएचए की तरफ से ऐसा कोई निर्देश दिल्ली सरकार को नहीं दिया गया कि ईडब्ल्यूएस के मकान में उन्हें शिफ्ट किया जाएगा। सबसे महत्वपूर्ण, एमएचए ने जिस तरह की जल्दबाजी की जा रही थी तुष्टिकरण की राजनीति करने के लिए, यह भी स्पष्ट कर दिया है और निर्देशित किया है केजरीवाल सरकार को कि जो उनका अभी स्थान है वो जहां पर हैं वहीं पे रहेंगे। Status quo will be maintained and they will not be shifted anywhere and this is the direction. बहुत महत्वपूर्ण बात एक और है जो ये स्पष्ट कर देती है कि केंद्र सरकार की नीति है, सबसे पहले राष्ट्र सुरक्षा पे कोई समझौता नहीं, नंबर वन। नंबर टू, जो देश के साधन हैं वो देश के नागरिकों के लिए हैं, घुसपैठियों के लिए नहीं है। और इसी बात को स्पष्ट करते हुए जो गृह मंत्रालय की तरफ से ट्वीट है, मैं उसमें जो लिखा है वो आप समक्ष, आपके समक्ष रख दूं। MHA has directed the GNCTD to ensure that the Rohingya illegal foreigners will continue at the present location, as MHA has already taken up the matter of their deportation with the concerned country through MEA. ये बहुत अहम बिंदु है। जल्दबाजी में, आनन फानन में Arvind Kejriwal जी तुष्टिकरण की राजनीति करते हुए जो देश के नागरिकों के लिए साधन है, जो दिल्ली वासियों के लिए साधन है, उसको घुसपैठियों को देना चाहते हैं। और केंद्र सरकार स्पष्ट कर रही है कि ये घुसपैठिए हैं, इन्होंने देश का कानून तोड़ा है और हमारा विदेश मंत्रालय जहां से ये घुसपैठिए आए हैं उस देश से बातचीत कर रहा है और इनको देश से कानून संगत तरीके से निकाला जाएगा। यह बहुत महत्वपूर्ण है। अब ये निर्देश आने के बाद Arvind Kejriwal जी आप ये जो जितने घुसपैठिए हैं इनको कहीं और नहीं ले जा सकते हैं और उम्मीद ये की जा सकती है कि संविधान की शपथ लेने वाले Arvind Kejriwal जी अपने कर्तव्यों का निर्वाह करेंगे और देश की सुरक्षा के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे। यह कहना गलत नहीं होगा कि Arvind Kejriwal जी का हाथ घुसपैठियों के साथ, दिल्ली वासियों के साथ नहीं, घुसपैठियों के साथ। और एक बात और जो निकल के आती है जो बहुत चिंताजनक है, ये जो घुसपैठिए हमारे देश में आए हैं, भारतीय जनता पार्टी की मजबूत सरकार आने से पहले की जो सरकारें हैं उनको सर्वोच्च न्यायालय फटकार लगाता था, कहता था इन घुसपैठियों को आप वापस क्यों नहीं भेज रहे। पिछली सरकारों की ना नीयत साफ थी ना नीति साफ थी, जिस तरह से Arvind Kejriwal जी की नहीं है। और वो लोग घुसपैठियों का भी धर्म ढूंढ लेते थे, उनको लगता था भविष्य में ये हमें मजबूत करेंगे। बदलाव ये आया, एक मजबूत सरकार, स्पष्ट नीति, जिसने कहा राष्ट्रीय सुरक्षा सर्वोपरि है और देश के संसाधनों पे हक है तो केवल भारतीयों का है। मुझे ये कहते हुए दुख भी हो रहा है और हर नागरिक की तरह चिंता भी हो रही है। Arvind Kejriwal जी, जहां पे ये घुसपैठिए हैं रोहिंग्या, ये आपकी सरकार का कर्तव्य था, जिम्मेदारी थी कि आप इसको डिटेंशन सेंटर घोषित करें कानून के तहत, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। तो Arvind Kejriwal जी, पहला प्रश्न मेरा यह है कि आपने डिटेंशन सेंटर इसे घोषित क्यों नहीं किया? और ये देश की अखंडता के लिए खतरा है, देश की सुरक्षा को यह बाधित करता है। ये ये भी दर्शाता है कि Arvind Kejriwal की नीयत में खोट है।
उनको देश से, दिल्ली से, दिल्ली वासियों से मतलब नहीं है, उनको अपनी राजनीति करनी है। दूसरी बात, ये आनन फानन में जो बैठक हुई जिसकी अध्यक्षता दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी ने करी, इसमें निर्देश दिए गए और निर्देश वो दे रहे हैं एनडीएमसी को, और कहा यह गया है, मैं वो पढ़ दूं। Also, a borewell should be installed after completion of codal formalities within a week. एक हफ्ते के अंदर, बहुत जल्दी है Arvind Kejriwal जी को। Further, it was directed a team of official may be deputed for handing over of detention center in coordination with FRRO within a week. मैं ये पूछना चाहता हूं, जब आप ये लिखते हैं secretary NDMC was directed to immediately hand over the 240 requisite number of EWS flats, ये निर्देश देने से पहले, क्योंकि ये मामला सीधे गृह मंत्रालय का है, आपने अनुमति ली थी? ये दूसरा सवाल है जो आपको बताना चाहिए। और बड़ी जिम्मेदारी से मैं एक बात और कह दूं, घर हो, मकान, ईडब्ल्यूएस फ्लैट, ये भारत के नागरिकों के लिए है, दिल्ली वासियों के लिए है। कोई फ्लैट नहीं मिलेगा। घुसपैठियों को भारत छोड़ के विधि संगत तरीके से जाना होगा, उनको भेजा जाएगा, यह स्पष्ट नीति है। राष्ट्र सुरक्षा सर्वोपरि है, यह स्पष्ट नीति है। और इसी के साथ एक बात मैं और कह दूं जो आज मीडिया का धन्यवाद देते हुए बताऊंगा कि पत्रकारों ने ऐसी मीडिया रिपोर्ट सामने रखी है। आम आदमी पार्टी और Arvind Kejriwal के जो सोशल मीडिया अकाउंट हैं, ये फॉरेन फंडिंग से चल रहे हैं और विदेशी धरती पर ही इसको ऑपरेट किया जाता है। अब ये क्यों चिंताजनक है, संक्षिप्त में मैं अपनी बात रख दूं।
ये अकाउंट जो चल रहे हैं उसमें कनाडा का भी नाम आया है, कतर का भी आया है और देशों का भी आया है, लिथुआनिया का भी आया है। हम सब जानते हैं भारत जैसे जैसे मजबूत हुआ है वैसे विदेशी धरती का इस्तेमाल जो हमारे दुश्मन है, जो हमें कमजोर करना चाहते हैं, जिनकी सोच कट्टरवादी है, जो कहते हैं कि खालिस्तान होना चाहिए, उस जगह से आम आदमी पार्टी और Arvind Kejriwal को फंडिंग और सोशल मीडिया जो उनका अकाउंट है ऑपरेट हो रहा है। भारत की राजनीति हमारा अंदरूनी मामला है। सत्ता पाने के नशे में Arvind Kejriwal जी आप भारत की अखंडता को भी तार-तार कर देंगे। तो इस देश की जनता आपसे ये पूछ रही है, आप रोज मीडिया में आते हैं, अपनी बात तो कहते हैं, सच्चाई की जगह झूठ बोल के जाते हैं। कृपया करके ये स्पष्टीकरण जरूर दीजिए। विदेशी धरती पर जो भारत विरोधी ताकतें हैं, इनसे Arvind Kejriwal जी आपकी क्या सांठगांठ है, ये जानने का हक तो हर भारतीय को है। और खासकर अगर इस तथ्य को जोड़ा जाए जो आज का मुख्य मुद्दा है, जो घुसपैठिए हैं उनके लिए आप ईडब्ल्यूएस फ्लैट, बोरवेल, मीठे मीठे पानी के साथ टॉयलेट की सुविधाएं हों, इसमें आपको जल्दी है। लेकिन डिटेंशन सेंटर जो नोटिफाई करना था, जो आपका कर्तव्य था, वो आपने नहीं किया। ऐसा क्यों? राजनीति अपनी जगह है, हमारे विचार अलग हो सकते हैं, लेकिन देश की अखंडता के साथ आप इस तरह से खिलवाड़ करेंगे, यह बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और ये जो सोशल मीडिया आपका झूठी खबरें फैला रहा है, अफवाहों का बाजार गर्म कर रहा है, और वो भी विदेशी धरती, विदेशी फंडिंग और भारत विरोधी ताकतों के साथ मिलके, उसको आप रोके तो अच्छा है, वरना इसके परिणाम आपको और आम आदमी पार्टी को भुगतने होंगे। धन्यवाद।